हेलो दोस्तों देन डेन न्यूज्स में अप लोग का सवागते हैं और आजकी टेक न्यूज्स लो हो गया सवाल पूछता रहो 55,000 लोगों ने वोट दाला उसमें से 53,000 यानि कि 95% लोग बोलते है हाँ हाँ रखिये पूछिये हमें अच्छा लगता है ये थोड़ा मैंने अट किया था लेकिन जो आपने कहा वो हम करेंगे और अभी आज तो नहीं अच्छे आइडिया आएगा पोल क तो आपसे सवाल पूछोगा और आपसे जवाब मांगतार होगा गर्मा गर्म टेक नियूस दोस्तों गर्मा गर्म टेक नियूस आ गई है बहुत बहुत शुक्रिया कल 25,000 से ज्यादा आपने लाइक दिया आज भी वैसे ही करना दोस्तों और आज तो बाल डिया भरबर के टेक नियूस लेकिया गया हो जादा नवीस नहीं करते हैं और फड़ा वट से आज की टेक नियूस शरू करते हैं तो बेले कबर की बात करते हैं यहाँ पर हुआवे के लेटिस्ट किरिन 820 वाले प्रोसेसर से जिहां ये किरिन 810 का सक्सेसर होगा मिड रेंज में ही होगा इसमें 5G भी मिलेगा और ये आएगा Q2 2020 से अब इसके स्कोर्स आगा है ऑनलाइन ये गीक बेंच पर लिश्ट हुआता और आप सर्प्राइस हो जाएगे जब ये सुनेंगे इसने 2019 के जो फ्लेक्शिप प्रोसेसर थे किरिन 980 और स्नैप्डेगन 855 को आउट परफॉर्म क मिलता है जो एक्चली में बहुत ज़्यादा पाफुल है और जो CPU है वो से में कोर्टेक्स A76 जो किरिन 810 में भी था तो मतलब ये जो प्रोसेसर आएगा ये बहुत ज़्यादा पाफुल होगा और मुझे लगता नहीं कि इंडिया में हमें इतना जल्दी मिलेगा ये पहला जाएगा तो ये कितना जल्दी आएगा उसके बारे में कुछ नहीं पता लेकिन दोस्तो लग तो बहुत ही कमाल कर आया है और इसके बारे में आपका क्या खैल है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो क्या आप दोस्तो फाइनली सोनी प्लेश्टेशन 5 की ओफिशियल स्पेसिफिकेशन निकल कर आ चुकी है दोस्तो इतने टाइम से लीक्स रूमर्स हो रहे थे लेकिन सोनी ने फाइनली अन्वील कर दिया है और इतना जादा फास्ट दोस्तो पीएस फाइफ के पीएस फॉर उसके सामने कुछ भी नहीं है फॉर एग्जामबल पीएस फॉर म आपको AMD का मिलता है लेकिन ये कस्टम है 10.28 Teraflops का आपको स्पीड देता है वैसे 16GB के आपको GDDR6 वाली RAM मिलती है और आपको 825GB की SSD मिलती है वैसे जो SSD है बताया जा रहा है कि 5.5GB की स्पीड में आपको मिलेगा पर सेकंड जो एक्चली में बहुत जादा फास्ट है वैस चीज़े आपको मिलेगी और साथ में दोस्तों backward compatible है मतलब PS4 की जो games है वो obviously PS5 में चलेगे और PS5 की games जो आएगे वो बहुत जादा powerful होगे वैसे 4K 120Hz support करेगा game और 8K gaming भी आपको यहाँ पर इसमें मिलेगी तो on papers बहुत ही जादा powerful है लेकिन Xbox के X series से powerful नहीं on papers वो थोड़ा PS5 उससे नीचे आ जाता है वैसे आपको क्या लगता है PS5 के बारे में क्या आप excited है आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो क्या पर दोस्तों finally Mi 10 की India की official launch date निकल कर आ चुकी है और दोस्तों इंडिया में Mi 10 31st March को launch होने वाला है और आप देखेंगे इस poster में उन्होंने यहाँ बता दिया है वैसे यह एंडिया का पहला phone होगा जिसमें 108 Megapixel के camera होगा और साथ में इसमें 5G भी होगा ऐसा इस poster में दिखाया जा रहा है मैं आपको कल exclusive news दिया था न दोस्तों क्या बोला था कि March में Mi 10 आएगा और पहले Mi 10 आएगा और बाद में आपको Mi 10 Pro मिलेगा तो मैं जो news आपको देता हूँ न टेक news में जो exclusive information देता हूँ उसको पकड़ के रखना क्योंकि हम बहुत अंदर नंतर तक घुसते हैं और सारे information भाग निकल के लेके आते हैं देखते दोस्तों इसके क्या price होगी मुझे नहीं लगता है यह सस्ता होगा क्योंकि अभी GST वगरा भी जो हमारी government है वो हमारे call data records यहाँ पर मांग रही है telecom operator से तो D.O.T. Department of Telecommunications ने अब उस चीज़ को clear कर दिया और उनने ये बता है कि भाई हम जो data ले रहे ना वो आप पे नजर रखने के लिए नहीं ले रहे आपकी privacy कोई खत्र में नहीं आएगी actually में जो poor network quality है उसको improved करने के लिए call drops जो होता है जो calling me issues होती है उसको monitor करने के लिए हमें लोगों के data चाहिए इसलिए हम वो ले रहे है हम ऐसे कोई privacy किसी का break नहीं करने वाले है तो finally ये चीज़ क्लियर हो गई है कि उन्होंने बताया कि भाई को privacy वाला लफडा नहीं है उ लोग बुरते किया रहे है तो हमारी privacy में खत्रा हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए तो finally उन्होंने ये चीज़ क्लियर कर दिया तो ठीक है आप टेंशन नहीं लेना है आप उन्होंने बोला ऐसा तो अच्छी बात है बाकी तो उसके बार में बुझे और कुछ नहीं पता है वैसे दोस्तों अब एक controversial यहाँ पर चीज़ हो गई है Redmi K30 जो प्रो आएगा इसमें बताया है कि आपको 90 Hz वाली display नहीं मिलने वाली है officially उन्होंने confirmed कर दिया है कि 60 Hz वाली standard display होगी और यह जो display होगी यह AMOLED होगी ऐसा उन्होंने यहाँ पर बोल दिया लेकिन 180 Hz का आपको touch sampling वो लोग यहाँ पर provide करेगे तो I don't think so Black Shark 2 यह बहुत ही powerful gaming phone है जिसमें Snapdragon 855 प्रोसेसर है आपको AMOLED display मिलती है overall दोस्तों यह phone काफी बढ़ी है camera भी इच्छा है और design भी काफी कमाल किये वैसे तो normally 30,000 पर मिल रहा था Flipkart पर लेकिन अभी 10,000 रुपे का discount मिल रहा है अब सिर्फ 20,000 रुपे में मिलेगा सिर्फ 20,000 पर में मैं आपको description comment में link देदूगा वहां सचा कि try कर लेना अगर मिलता है तो अप ले लेना पता नहीं इसकी price कभी भी बढ़ सकती है तो अगर मिलता है तो चले आना और मज़े करना तो यहांपर दोस्तों realme की दरफ से बहुत interesting ख़बर आ रही है और आज की जो tech news का जो नई series होगी जिसमें बहुत सारे phones हमें अभी देखने को मिलेंगे दूसरी बात यह दोस्तों कि इसमें अलग लएक नाम के phones आएंगे अलग लएक price segment में पहला जो phone आएगा दोस्तों वो around 10,000 के असपास होगा जिहां 10-10,11,12 ऐसा 10,000 की range का यह phone होने वाला है उसके बात जो phone आएगा दोस्तों वो Poco Killer होगा जी हाईए मैं अपनी source से बता रहा हूँ वो phone जो आएगा वो Poco X2 या ऐसे किसी phone से compete करेगा जो बहुत ही ज़दा powerful होगा यह जो नार्जो है दोस्तों उन्होंने ऐसा बताया कि इसमें बहुत ही max performance वाले हम phones को launch करेंगे मतलब बहुत ही powerful processor और young generation जो है जो generation Z करके वो लोग बता रहे यह उनको target करेगा जो obviously game खिला पसंद करते तो जवान लोग है यह specially उनको target करेगा ऐसा उन्होंने यहाँ पर बताया है तो यह जो series होगी यह बहुत ही powerful होने वाली है specially young लोगों को target कर रहे है ऐसी चीज़े यहाँ पर पता चल रह था पहले जो दो नाम decide हुए थे ना वह बहुत अजीब थे एक था friend stalker वाट दूसरा था vibrate वाट तो आज की रेक नूस पसंद आगी अगर आपको पसंद आता तो जब सच वीडियो को लाक करेगे नीचे वाला वीडियो अगर पसंद आता तो जाके देख लेना नई है तो सब्सक्राइब भी कर लेना मिलते हैं आपसे खिलिवड़े में ने हुड़ेक साथ तो यह रेकर देख तेल नंगुए विडियो अब्ली अगर टेख गलीज़।